हाय कैसे हो दोस्तों? मैं हूं आपका <clears throat> अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA और आज एक बहुत अजीबोगरीब और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं। जैसा कि हर रोज़ आप देख रहे हो सडन डेथ हो रही है और ज़्यादातर केसेस में ये अनुमान लगा जा रहा है कि सडन कार्डियक डेथ है, मतलब हार्ट से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, चाहे वो पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो और एरिथमियाज हो, हार्ट अटैक हो। कुल मिला के यही लगाया जा रहा है कि पोस्ट कोविड की वजह से हार्ट के ऊपर कोई असर, बुरा असर आ रहा है। आज मैं आपको सिर्फ ये बताने जा रहा हूँ कि हार्ट के आ, मामले में बहुत सारे टेस्ट होते हैं हार्ट प्रॉब्लम को पता लगाने के लिए, स्पेशली ब्लॉकेज को पता लगाने के लिए। आ, तो क्या अगर आपके हार्ट में कोई ब्लॉकेज है तो क्या जो हम टेस्ट कराते हैं ये हंड्रेड परसेंट ठीक होते हैं? आज इसी यही बात बताने जा रहा हूँ कि झूठा है तेरा वादा, वादा तेरा वादा। ये जितने टेस्ट हैं हार्ट के 90% से ऊपर टेस्ट आपको धोखा दे सकते हैं दोस्त, 90% टाइम। तो इसलिए टेस्ट के ऊपर इतना विश्वास मत करें। सबसे पहले आता हूं मैं सबसे बेसिक टेस्ट ecg के ऊपर। आपको कुछ प्रॉब्लम हुई, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने कहा ecg कराओ, आपने ecg कराया, ecg नॉर्मल था, डॉक्टर ने कहा कोई बात नहीं, गैस है पेट में, कुछ गैस बन रही है, ये दवाई खाओ, शाम तक ठीक हो जाओगे। और ecg नॉर्मल था और आप भी घर चले गए। लेकिन शाम, शाम हो ही नहीं पाई, क्योंकि शाम से पहले ही पेशेंट चला गया दुनिया से। और मेरा कहने का मतलब ये है, मैं डराना नहीं चाहता हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ecg नॉर्मल भी आ सकता है हार्ट अटैक में। जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, ecg कराते हैं, तो ये कोई गारंटी नहीं होती कि ecg नॉर्मल है तो पेशेंट को हार्ट अटैक नहीं हो रहा होगा। वो प्रोसेस में होता है, कई बार कई बार रिपीट ecg कराने पड़ते हैं, दो घंटे बाद, चार घंटे बाद, छः घंटे बाद, सीरियल वाइज ecg कराने पड़ते हैं। साथ में एक ब्लड टेस्ट होता है ट्रोपोनिन आई ट्रोप या ट्रोप टी, वो भी हम करा के देखते हैं। तो इसीलिए ecg का नॉर्मल आना, बड़े सारे लोग मेरे पास ecg की रिपोर्ट भेज देते हैं, सर बता दो ठीक है गलत है। मैं यही बोलता हूँ भाई गारंटी कोई नहीं है, ठीक है या गलत है, ठीक है, क्योंकि जो डॉक्टर पेशेंट को देख रहा होता है वो ज़्यादा अच्छे ढंग से बता सकता है कि पेशेंट को प्रॉब्लम है या नहीं है। ecg नॉर्मल होना या ना होना एक अलग चीज़ है। अब दूसरा टेस्ट ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन आई या ट्रोपोनिन टी, जो ब्लड टेस्ट होता है हार्ट अटैक देखने के लिए, <clears throat> उसका भी यही हाल है। वो हार्ट अटैक हो तो कई बार नेगेटिव आ जाता है और नहीं होता तो पॉजिटिव आ जाता है। तो यही मैं बताने जा रहा हूँ कि इन टेस्टों की हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि इनकी रिपोर्ट, क्योंकि true false, true false positive, false negative result काफ़ी आते हैं। अब आते हैं अगले टेस्ट पे, echocardiography.
हार्ट की ब्लॉकेज देखने के लिए आप echocardiography कर, कराते हो कई बारी कि उसमें वॉल एबनॉर्मलिटी आएगी, क्योंकि जो दीवार की वॉल है उनके मोशंस जो होते हैं वो एबनॉर्मल हो जाते हैं तो इको में आ जाते हैं। लेकिन फिर वही बात कि इको में भी कोई गारंटी नहीं है कि आपकी अगर हल्की फुल्की प्रॉब्लम होएगी तो वो आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी। उसके बाद आप स्ट्रेस इको कराते हो, डॉक्टर कहता है इको में कुछ नहीं आया, अब आप स्ट्रेस इको कराओ, उसका भी यही हाल है। कई बार वो फॉल्स पॉजिटिव TMT TMT करा के देख लो जी, टीएमटी में भी यही हाल है। कई बार वो पॉजिटिव आती है, कई बार नहीं आती, कई बार बिना बात के पॉजिटिव आ जाती है जहाँ पे कुछ भी नहीं होता। यही हाल स्ट्रेस इको का है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जितने भी टेस्ट हैं ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है। अगर आपके टेस्ट नेगेटिव आ जाते हैं तो ये कोई आपको स्टैंप लगा के नहीं बता सकता कि आपको हार्ट प्रॉब्लम नहीं है। तो फिर करें क्या? सवाल यही कि फिर करें क्या? पहली चीज़ तो क्लिनिकल ग्राउंड पे पेशेंट को जरूर देखें कि अगर पेशेंट एक टिपिकल हिस्ट्री दे रहा है कि मैं जब मैं चलता हूँ मुझे भारीपन लगता है, जब मैं रुक जाता हूँ तो ठीक हो जाता है, तो एक बहुत क्लियर कट एविडेंस होता है कि इसको एंजाइना पेन हो रहा है जो हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। लेकिन जहाँ एक्यूट पेन होते हैं, अचानक होते हैं, बैठे बैठे हो रहा है, तो पेशेंट को बेटर होता है कि आप उसको एक बार एडवाइस जरूर कर दें कि वो एडमिट होकर अपने सारे टेस्ट कराए और ऑब्जर्वेशन में 24 घंटे रहे। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि 100 में से अगर आपने मान लो 100 पेशेंट को एडवाइस करी ये बात, ईसीजी नॉर्मल था फिर भी आपने एडवाइस कर दिया, ट्रोप ट्रोप टी भी नॉर्मल था लेकिन फिर भी आपने एडवाइस कर दिया कि एडमिट होके एक बार ऑब्जर्वेशन में रह लो। आ, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने 100 पेशेंट को एडवाइस किया और उसमें 20 ने भी आपकी बात मान ली और 20 में से सपोज 18 लोगों को या 16 लोगों को कुछ नहीं निकला, लेकिन 2 से 4 परसेंट ऐसे पेशेंट आ गए या 10 परसेंट, पाँच से 10 परसेंट ऐसे पेशेंट हो गए, निकल आए उन उनमें से जिनको हार्ट अटैक था, तो सोचिए आपने कितने लोगों की जान बचा ली। ठीक है, काफ़ी ज़्यादातर लोगों को कुछ नहीं निकला, लेकिन किसी की जान आपकी गलती की वजह से जान जानी नहीं चाहिए, भले ही एक दो टेस्ट फालतू हो गए कोई बात नहीं, ठीक है। तो मेरा भी यही मानना है कि अपनी तरफ से डॉक्टर्स को एडवाइस ज़रूर कर देना चाहिए। वो ठीक है, लोग बोलेंगे डॉक्टर का तो काम ही यही है एडमिट करना फलाना ढिमका, भाई जिसका जाता है ना सिर्फ उसी को पता होता है। तो हम हमें अपनी तरफ से लीगल फॉर्मेलिटीज़ और दूसरी पहलू भी पे भी गौर करना होता है। मैं सभी जूनियर डॉक्टर से बोलूँगा कि इस मामले में सावधान रहें कि अगर टेस्ट नेगेटिव आ जाता है तो इस बात की गारंटी पेशेंट को ना दे दें कि आपको हार्ट अटैक नहीं है या आपको हार्ट की प्रॉब्लम नहीं है। <clears throat> तो फिर कौन से टेस्ट हैं? सिर्फ दो ही टेस्ट हैं, बल्कि एक ही टेस्ट है, वो है एंजियोग्राफी, कोरोनरी एंजियोग्राफी, यानी कि हार्ट की जो आर्टरीज हैं उनकी फ़ोटो खींच लेना। एंजियोग्राफी मतलब एक तरह की एंजियो मतलब ब्लड वेसल से, उनकी ग्राफी मतलब फोटोग्राफी। दो तरह की होती है, एक सीटी स्कैन से होती है और एक इन्वेजिव जिसमें तार डाल के आप डाई डाल के आप डायरेक्ट देखते हैं। नो डाउट इन्वेजिव एंजियोग्राफी जिसमें तार डाली जाती है वो ज़्यादा एक्यूरेट होती है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होती है, लेकिन उसमें आप कह सकते हैं वन परसेंट का एक रिस्क होता है जान का कि क्योंकि इन्वेजिव प्रोसीजर है, कोई प्रॉब्लम ना आ जाए। तो लेकिन सबसे ज़्यादा एक्यूरेट भी यही होती है। तो दूसरे नंबर पे इसके नीचे है CT angiography, CT coronary angiography, जो बहुत आप ये तो नहीं कह सकते हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होती है, फिर भी मैं उसको नाइन, मैं ये मानता हूँ कि अगर सीटी एंजियोग्राफी नॉर्मल आ रही है तो इसका मतलब फिर तो बिल्कुल नॉर्मल है। हाँ, एबनॉर्मल आ रही है तो उस पर ज़रूर निकल सकता है कि सीटी एंजियोग्राफी ने साठ परसेंट ब्लॉकेज बताई तो इन्वेजिव एंजियोग्राफी ने जो तार डाल के करते हैं उसने अस्सी परसेंट बता दिया, नब्बे परसेंट बता दी, ये हो सकता है। लेकिन अगर सीटी एंजियोग्राफी नॉर्मल आ रही है तो इसका मतलब फिर इन्वेजिव में भी कुछ नहीं आएगा, ये तो फैक्ट है। अगर सीटी एंजियोग्राफी नॉर्मल है तो मतलब समझो सब नॉर्मल है। हाँ, एबनॉर्मल आने पे थोड़ा बहुत वेरिएशन आ सकता है, परसेंटेज का वेरिएशन आ सकता है कि उसने इतने परसेंट ब्लॉकेज बताई तो तार डाल के फिर देखा तो उसमें ब्लॉकेज थोड़ी कम या ज़्यादा आई, तो ये हो सकता है, ठीक है। तो इसीलिए टेस्टों की अपनी लिमिटेशंस हैं। हम जब पढ़ते थे मेडिकल कॉलेज में लखनऊ में, तो हमारे यहाँ टेस्टों से ज़्यादा बताया जाता था कि आप अपनी दिमाग लगा के पेशेंट को डायग्नोस करें और तब बताएं। और आज भी मैं यही बोलूँगा कि क्लिनिकल डायग्नोसिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है बजाय टेस्टों से। टेस्टों की लिमिटेशंस है, test false positive false negative आते रहेंगे। टेस्ट कराना आसान होता है, टेस्ट को कोरिलेट करना कोई आसान नहीं होता है ना, उसको समझ पाना आसान नहीं होता। टेस्ट तो कोई भी करा सकता है। तो छोटा सा टॉपिक था और अपने हार्ट को मजबूत रखने के लिए, हेल्दी रखने के लिए बेटर होगा अपना लाइफस्टाइल हेल्दी रखें। और टेस्टों की अब इम्पोर्टेंस इसलिए बढ़ गई है क्योंकि हम इतने पेशेंट देख रहे हैं और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि हार्ट में ये जो इतने सडन हो रहे हैं, डेथ हो रही है ज़्यादातर, तो कारण यही होता है कि आपके हार्ट के पंप जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज़ जो है पेसमेकर उसमें गड़बड़ हुई, एरिथमिया हुआ। और एक कारण ये माना जा रहा है कि मसल्स में कोई सूजन आई पड़ी है, मायोकार्डाइटिस या कुछ और तरह की इन्फ्लेमेशन। तो इसी के लिए हम बोलते हैं कि echocardiography एक करा के देख ले। हालांकि फिर वही बात है कि कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी किसी टेस्ट की नहीं है। Thank you very much, शुक्रिया, बाय।